कुचामन सिटी में दो युवकों की गाड़ियों से कुचलकर हत्या करने के मामले में भारत सरकार के राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के सदस्य सुभाष रामनाथ पारधी युवकों के गांव बिदियाद पहुंचे। उन्होंने दोनों दलित परिवारों से अलग अलग मुलाकात की और परिवारजनों को ढांढस बधाया। आयोग सदस्य पारधी ने कहा कि दोनों दलित युवाओं की हत्या की घटना बड़ी शर्मनाक है। हत्या करने वालों बदमाशों को कड़ी से कड़ी सजा दी जाएगी। इसको लेकर जांच एजेंसियां अपना काम कर रही है। जल्द ही हत्या के सभी दोषी पुलिस की गिरफ्त में होंगे। पारधी ने कहा कि अनुसूचित जाति आयोग दोनों दलित परिवारों के साथ खड़ा है। उन्होंने बताया कि वे तीसरे घायल युवक के परिजनों से भी मिलकर आए हैं। घायल का भीलवाड़ा में इलाज चल रहा है, उसे भी सुरक्षा और उचित उपचार मुहैया करवाया जाएगा। इस दौरान कुचामन के एडिशनल एसपी संजय गुप्ता ने बताया कि 16 आरोपियों को नामजद कर लिया है और बाकी सभी आरोपियों को भी जल्द ही गिरफ्तार कर लिया जाएगा। समाज सेवी सुरेंद्र लिंडा ने प्रशासन पर सौतेला व्यवहार करने का आरोप लगाया। वहीं बिदियाद सरपंच श्रवण कुमार बुगालिया ने पीड़ित परिवार को न्याय दिलाने और हत्या के दोषियों को जल्द गिरफ्तार कर उन्हें कड़ी से कड़ी सजा दिलाने की मांग की। सरपंच ने बताया कि पिछले दिनों मृतक राजूराम मेघवाल के घर चोरी की आरोपी तो गिरफ्तार कर लिए, लेकिन बरामदगी नहीं हुई। इस अवसर पर परबतसर उपखंड अधिकारी बलबीर सिंह, मेघवाल समाज के राष्ट्रीय महामंत्री बीएल भाटी, सामाजिक कार्यकर्ता कर्नल केसरी सिंह राठौड़, गोविंद मेघवाल, सुरेंद्र मलिंडा, उमेद सिंह राठौड़ सहित अन्य मौजूद थे। आपको बता दें कि मकराना के पास स्थित बिदियाद गांव के दो युवक राजूराम मेघवाल पुत्र बाबूलाल और चुन्नीलाल मेघवाल पुत्र नवरत्न मेघवाल की पिछले दिनों कुचामन सिटी के पास रानासर में हाईवे पर बदमाशों ने गाड़ियों से कुचलकर हत्या कर दी थी, जिसमें कलकला की ढानी निवासी एक युवक गंभीर घायल भी हो गया था।